नमस्कार साथियों, और आप लोग की दुआ से मेरा तबीयत में सुधार आया है। और आप लोग को पता होगा, चूँकि मैंने पोस्ट डाल दिया था परसों कि टाइफाइड हो गया है मुझे, तो टाइफाइड अभी जांच हुआ, चूँकि जिस टाइम हम गांव में रह रहे थे तो वहीं पर मैंने जांच करवाया था, तो टाइफाइड वहाँ भी निकला था। और हमारे पड़ोस में ही हैं, हमारे मित्र हैं एक डॉक्टर साहब, तो उन्होंने चेक करवाया था तो पता चला कि टाइफाइड है। फिर वहाँ पर इंजेक्शन लगा हमें ना, लेकिन अब चूँकि टाइफाइड में तो मोनोसेफ इंजेक्शन लगता ही है, पर इंजेक्शन से बहुत ज़्यादा उल्टी होने लगा था मुझे उस टाइम। और चूँकि दवा जो होता है शायद वो हार्ड होता होगा, एकदम चक्कर सा आ गया था, लग रहा था कि एकदम प्राण निकल जाएगा। लेकिन चूँकि दवा वही चलता है, यहाँ भी आए थे, फिर अलग आके यहाँ हाजीपुर दिखवाए, यहाँ पर एक डॉक्टर हैं इंद्रमणि सिंह, उनके यहाँ मैंने दिखवाया, जांच वाँच हुई, फिर उन्होंने भी कहा कि दवा वही चलेंगे मोनोसेफ, लेकिन फिर मोनोसेफ चला नहीं, दूसरे दूसरे दवा चली है और इंजेक्शन नहीं लगा। फ़िलहाल मैं ठीक हूँ, सुधार हो गया है, बहुत तेज़ी से सुधार हुआ है कल से आज तक में। क्योंकि परसों तो हमारी हालत ऐसी थी कि मैं बैठ के बात भी नहीं कर सकता था ठीक से, लेकिन कल से जो है लगातार सुधार होते जा रहा है। और बीच में पता चला कि मैडम का भी तबीयत ख़राब हो गया है, थोड़ी सी साइड में है, बगल में है, या <laughs> आ जाइए।
कि हम इसलिए ले आते कि हम इसमें भी आके हंस देंगे, फिर सब बोलेंगे ही बहुत हंसती।
नहीं नहीं, हंसिए, हंसना ज़रूरी है क्योंकि संसार में एक मनुष्य ही है जो हंसता है।
हाँ। हमको आपके सामने ज़्यादा हँसी आ जाता तो।
हमारा सामने ज़्यादा हंसी आता है।
हाँ।
<laughs> तो चलिए, हमारे सामने ज़्यादा हंसी आता है तो ठीक बात है, सब जगह मत हंसा करिएगा, है ना, क्या कि सब जगह हंसिएगा तो गड़बड़ हो जाएगा।
हाँ, सब जगह।
<laughs> हाँ, लोग सोचेंगे कि भाई हमें देख के ये क्यों हंस रही है।
वो ऐसे थोड़ा ना हँसते हैं, कोई बात पे हँसते।
हाँ, तो कोई बात नहीं। हाँ,
आपके सामने ऐसे ही हँसी आ जाती है।
तो मैडम का भी फीवर हो गया था, तो इनका भी अभी जांच हुआ है, लेकिन अभी उसका रिपोर्ट आया नहीं है।
तो हाँ।
इनको क्या प्रॉब्लम है पता चलेगा। मेरा तो टाइफाइड वाला प्रॉब्लम है और डर लग रहा था कि कहीं कोरोना वोरोना तो नहीं हो गया हो। हालांकि थोड़ा सा कम चांस था कोरोना होने का, क्योंकि मुझे खांसी उसी इस तरह का कुछ था नहीं, सर्दी उर्दी था नहीं, जैसे गले में खराश उराश होना जो बताया जाता है कोरोना वाला लक्षण, तो वो सारी चीज़ें थी नहीं, और फीवर हुआ था। और ये देखिए, टाइफाइड में आपको एक चीज़ जान लीजिए कि किस गलती के वजह से टाइफाइड होता है। जैसे डॉक्टरों का कहना था कि अगर आप दूषित भोजन या दूषित जल पीते हैं तो आपको टाइफाइड होगा। टाइफाइड होने का सबसे बड़ा कारण यही है। हमने कहा कि सर हमने धूप में क्रिकेट खेल लिया था एक दिन बारह बजे दिन में, लगातार ग्यारह बजे से चला था एक बजे दो बजे तक क्रिकेट, तो उन्होंने कहा कि नहीं, उसके वजह से नहीं हुआ है।
धूप में खेलने से टाइफाइड नहीं होता है, वो दूषित जल या खाना खाने से ही टाइफाइड हुआ होगा। तो जल तो भाई दूषित नहीं पीते हैं, हो सकता है कभी मैच उच खेलने गए तो वहाँ पी लिए, वहाँ कौन फ़िल्टर वाला पानी लेके आता है।
हम्म।
आ, और खाना बाहर का, चूँकि मतलब हर एक दिन या दो दिन बाद तो कहीं ना कहीं एक बार बाहर का खाना हो ही जाता है, तो उस पर थोड़ा सा नियंत्रण रखना पड़ेगा।
लंच बॉक्स लेके चलने का आदत नहीं है।
लंच बॉक्स दीजिएगा तब ना लेके चलने का आदत रहेगा।
ओ तो वैसा पता नहीं, अब घर का खाना खाते भी तो नहीं है, मुंह बनाने लगते हैं।
घर के खाना खाने में मुंह बनाने लगते हैं।
नहीं द- मतलब आपका अलग अलग पसंद का रहता है थोड़ा।
हम्म, तो अलग अलग बनाइए।
हाँ, हम्म।
नहीं, लंच बॉक्स सच में लेके चलना चाहिए और ज़रूरी है चूँकि हम्म हम्म हम्म
हाँ। लेकिन इधर तो लगातार हम लोग का एक साल से हल्का-फुल्का फीवर चल रहा है, तो आप दही ज़्यादा खाते हैं, दूध ज़्यादा खाते हैं, तो दही तो अभी दे नहीं सकते।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
और ऐसे आप रोटी सब्जी खाएंगे नहीं।
अच्छा। हाँ, फीवर जो है, जो कि कभी कभी लगता था ना कि फीवर है, बहुत दिनों से लगता था थोड़ा थोड़ा सा फीवर है, और कभी अपना मन से हुआ कि कोई दवा लेके खा लिए और उस टाइम के लिए शांत हो गया, फिर दो चार दिन के अंदर फिर थोड़ा सा हुआ, कभी थर्मामीटर लगा के चेक किए, कोई डॉक्टर से भी मिले, मतलब आसपास जो है गांव में रहते हैं उनको बताया, थर्मामीटर से चेक किया तो कहा कि भाई शरीर का टेम्परेचर तो नॉर्मल है, इसमें आपको दवा खाने की ज़रूरत नहीं है, नहीं है कोई फीवर या ऐसी कभी हरासमेंट से हो गया होगा।
हाँ।
लेकिन होता क्या है कि टाइफाइड वाला जो फीवर होता है ये आपको शरीर में दर्द ज़्यादा देगा, नस नस में आपको दर्द होगा थोड़ा ज़्यादा। रात में सोते थे, सुबह उठते थे तो लगता था ना कि पूरा शरीर अकड़ रहा था, तो हम लोग सोचते थे कि बिछावन जो है सो मोटा हो गया होगा गद्दा, चूँकि ज़्यादा रुई डला गया होगा गद्दा में तो जिसके वजह से मोटा हो गया होगा, और ज़्यादा रुई पर भी सोना उचित नहीं है तो उसके वजह से भी पेन हो रहा होगा।
हम्म।
हमने बिछावन उछावन भी चेंज कर करके सोए हैं।
तो दूसरे पर सोने से बोलते थे आज तो ठीक है।
हाँ, वो मन का भ्रम रहता होगा ना, लगता रहा होगा कि बोलो चलो उस पर नहीं सोए हैं आज इस बिछावन पर सोए।
हाँ। हमसे भी ज़बरदस्ती पूछते थे ठीक है ना, अब तो नहीं दर्द हो रहा।
तो लेकिन बात ये थी कि मतलब पेन हो रहा था शरीर में थोड़ा थोड़ा कभी कभी।
हाँ।
अच्छा, पानी से नहाते समय हमको डर लगता था, नॉर्मल पानी से। जैसे अभी के टाइम में, चूँकि अब महीना अपना अप्रैल शुरू हो गया है, हाँ, मार्च में भी कोई ठंड अब रहता नहीं है मार्च में।
हाँ।
उस समय भी जब हम पानी से नहाने जा, मान लीजिए कि नल से पानी चला और वहाँ नहाने जा रहे हैं, तो वो तो ज़्यादा ठंडा भी नहीं रहता है और गर्म भी नहीं रहता है, नॉर्मल पानी है वो।
हाँ।
लेकिन उससे नहाते टाइम भी मुझे जैसे दो चार मग पहले जो डालते हैं तो उस समय बहुत मतलब डर लगता है, एकदम ठंड टाइप के लगता है, तो मुश्किल हो जाता है। तो मुझे लगता था कि इतना ठंड क्यों लग रहा है, हमको गर्म पानी से नहाना चाहिए। वो अंदर से फीवर रहता था जिसके वजह से, और उसको हम इग्नोर करते गए।
तो
हम बोलते थे आप मज़ाक कर रहे हैं क्या?
हाँ।
ठंड गर्म पानी से नहाएँगे।
और इधर हम हाँ इधर यही सोच रहे थे कि लोग क्या कहेंगे कि भाई अभी गर्म पानी से नहाते हैं, लेकिन बात था कि वो अंदर से फीवर आ रहा था, जिसके वजह से हमारी इच्छा होती थी कि हम गर्म पानी से ही नहाएं, और थोड़ा थोड़ा रहता था मीठा मीठा फीवर, लेकिन अभी एकाएक बहुत तेज़ हो गया था और बहुत परेशानी में पड़ गए थे।
हाँ।
फ़िलहाल ठीक है, आप लोग के दुआ है तो अब जल्दी हम स्वस्थ होकर आ रहे हैं और आपके लिए क्लास लेकर आएंगे। और आप भी अपना ख्याल रखिएगा, अपने परिवार का ख्याल रखिए, और कभी भी अगर खांसी उसी सर्दी उर्दी या फीवर कुछ दिनों से अगर आपका चल रहा है तो जांच ज़रूर करवा लेना चाहिए, ठीक है ना।
हाँ।
क्योंकि अब तो भाई टेक्नोलॉजी है, तुरंत पता हो जाता है कि क्या प्रॉब्लम है आपको। अब तो
ऐसे मतलब फीवर का दवाई लेने पर तो ठीक हो जाता है, लेकिन जब तक मेन बीमारी नहीं ठीक होता है तब तक नहीं ठीक।
हम्म हाँ, फीवर क्या है? फीवर एक इंडिकेटर है, वो इंडिकेट करता है आपके शरीर में कुछ हो रहा है, इसलिए आपके शरीर का टेम्परेचर बढ़ गया है।
हम्म।
फीवर कोई बीमारी नहीं है, बीमारी कुछ और है जिसके वजह से आपको फीवर होती है।
क्योंकि एक साल से हमको भी फीवर है तो ऐसे तो दवाई ले लेके खा रहे थे ठीक है, बट अभी हम भी दिखलाए हैं वहाँ जहाँ सर दिखलवाए तो वो बोले कि ऑपरेशन के टाइम ही आपके ब्लड में कुछ इन्फेक्शन हो गया है, बस वो अंदाजे बोले हैं और जांच लिखे हैं।
हाँ
तो मुझे भी लगता है उसी टाइम से ही तो हमको फीवर हो रहा है।
हाँ, तो कल रिपोर्ट आपका आ जाएगा तो पता चल ही जाएगा। लेकिन फ़िलहाल हमें जो है रेस्ट की ज़रूरत है, तो थोड़ा सा हम भी चाहेंगे कि आप लोग अपने पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। वीडियो तो अभी शायद नहीं अपलोड हो पाएगी, मुझे लगता है कि कम से कम पाँच दिन तो और, डॉक्टर तो पंद्रह दिन कहते हैं, चौदह पंद्रह दिन, लेकिन तीन दिन हो चुका है तो पाँच दिन और मान के चलिए, यानी कि टोटल आठ दिन हम रेस्ट करेंगे।
हाँ।
हो सकता है नौवें दिन से हम वीडियो बनाना शुरू कर देंगे, तो चार पाँच दिन और विलम्ब होगा। लेकिन तब तक आप लोग अपना जो पीछे पढ़ाई किए हैं, चाहे जितना पढ़े हैं, उसका रिवीजन जारी रखिए।
हाँ।
ऐसा ना कि हम वीडियो नहीं डाल रहे हैं तो आप भी पढ़ना छोड़ दीजिए, तो ये गड़बड़ हो जाएगा।
ऐसा होता है बहुत स्टूडेंट के साथ।
हाँ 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 हाँ, तो आप लोग भी अपना पढ़ाई जारी रखिएगा, ठीक है। मिलते हैं फिर आ, कोई और अपडेट लेकर हम, है ना। अब ठीक हो जाएंगे।
<laughs> न्यूज़ वाले हैं क्या?
हाँ <laughs> न्यूज़ वाले हैं कि जैसे मेरा एक दो रिपोर्ट और आने वाला है जांच वाला, एक्सरे का, तो उसके बारे में हमको अभी आइडिया नहीं है।
हाँ। सब नॉर्मल ही रहेगा।
नॉर्मल रहेगा ना।
हाँ।
हालांकि खांसी है, खांसी इधर, हालांकि खांसी तो मुझे एक आध बार होता है ना, दिन भर में एक दो बार हुआ तो।
बुखार होता है तो उतना हो जाता है खांसी।
अच्छा, बुखार में उतना खांसी हो जाता है ना, बुखार अकेले नहीं आता है।
<laughs> नहीं तो चार को लेके आता है सर्दी जुकाम तो।
अच्छा। <coughs> घरघराहट भी है ना। चलिए चलिए, धन्यवाद। काट दीजिए ज़रा वीडियो। कुछ कहना है आपको?